Welcome to Motivated Skilled आपके पास विशाई की सारंसिक नोट स, महतपूर तिथिया और हर्मुली आदी होना चाहिए फिर नीमित अंध्राल परुने पुनार औरोकन करे दूसरा अध्यान की समय का प्रबंधन आपको समय का सही तरीके से प्रबंधन करना होगा इस्तिर समय सार्णी बनाए और उसे पालन करे विभी ने विश्यों को एक साथ पढ़ने की बजाए उन्हें विभाजित करके पढ़े पढ़ने से समवेदन सीथा पढ़ती है तीसरा सधारनी करन और चम्यों का प्रियोग जनकारी को सधरने करीट करने के लिए मांचित्र च्विया और डाइग्राम का प्रियूक करे या विसाय को समझने में मदद कर सकता है और याद करने में सायक हो सकता है चौथा विसाय को समझने का प्रयास करे बस रट मरनी की बजाए अगर आपके पाफ अच्ची समझ होगी तो आप उसे असानी से याद कर सकेंगे पाँचवा, सिखाने और सिखाने का प्रयास किसी विशाख को दूसरे को सिखाने का प्रयास करने से आपकी समझ में और भी मजबूती आएगी इसके अलावा आपके पास सिखाने का एक नए द्रिष्टी कोड भी होगा जो आपकी याद दास्त को बढ़ा देगा छटवा आप सकते के नुसार मनुरंजन जब आप लंबे समय तक पढ़ लाए होते हैं तो थोड़ी देर के लिए आराम करना भी अवसक होता है इसके लिए आप म्यूजिक सुन सकते हैं योग कर सकते हैं या कुछ मनुरंजन कर सकते हैं साथवा रिवजन का मात्वा निमित रिवजन अपनी यादास को मजबूती देता हैं नए जनकारी को बार बार दोराने से वो आपके मस्तिस्ट में इस्थाई हो सकती हैं आठवा, स्वास्ता जीवन सेने, सनी आहार, परियाप्त नीन और नीमित व्याम आपके मालसिक स्वास्ता को बहतर बनाते हैं, जिसे आपकी यादस्त भी बहतर होती हैं. 9. सकारात्मक सोच सकारात्मक मान सिक्ता रखना आपके अध्यान को और भी प्रेरित कर सकता है अपने लक्षों को सामने रखे और उसके दिसा में प्रियास करे 10. छोटे लक्ष तै करे बड़े लक्षों को छोटे छोटे उप लक्षों में विभाजित करना भी आपके मानसिक स्थिति को बैतर बना सकता है या आपके आत्मसंगरान को बढ़ावा देगा इन सुजावाँ को अपने अध्यान में सामील करगे आप अपने पड़े हुए वीज़ों को असानी से याद कर सकते हैं याद रखें कि प्रते के वृक्ति का अध्यान तरीक अलग हो सकता है इसलिए आपको अपने स्वैम के अध्यान प्रणाली को खूजने में समय देना चाहिए याद रहे अध्यान एक प्रक्रिया है और सफलता के लिए धैरिया, महनत और संगर्श किया सकता होती है आपके परियासु की सफलता की कामना करता हूँ यदि आप वीडियो अच्छा नागा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर सेयर करें